Hello investors and traders, welcome back to my channel. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस एपिसोड के साथ। आज के इस एपिसोड में यहाँ पे हम लोग बात करेंगे ज्योति रेजिन्स के बारे में। काफ़ी समय हो गया यहाँ पे कंपनी ने मोमेंटम अपसाइड हम लोग को देखने के लिए मिला नहीं कंपनी के अंदर, तो हम लोग यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि एक्चुअली में चल क्या रहा है यहाँ पे और फर्दर क्या हम लोग को यहाँ पे अपसाइड आगे देखने के लिए मिलेगा कि नहीं। यहाँ पे अगर कंपनी देखी जाए तो बहुत बड़ी नहीं है, स्मॉल कैप कंपनी है, ऑलमोस्ट 2000 करोड़ का यहाँ पे इनका मार्केट कैप है। अगर बिजनेस देखोगे तो कंपनी यहाँ पे एक तरह से ग्लू या एडेसिव्स बनाने का काम करती है, जैसे फेविकॉल है, तो सेम बिजनेस में ही है। और अगर देखोगे इनका ब्रांड नेम यूरो है और साथ ही साथ वैसे ही जैसे कि कारपेंट्री में फेविकॉल वगैरह यूज़ होता है, यूरो का भी उस बिजनेस में यूज़ होता है। इनका बिजनेस अगर देखोगे तो पिछले कुछ सालों में अच्छे खासे लेवल में एक्सपैंड हुआ है। यहाँ पे सेल्स ग्रोथ वगैरह अगर देखी जाए तो 52% की रही है पिछले 3 साल की एवरेज, और प्रॉफिट ग्रोथ देखोगे तो 104% के आसपास की रही है। मार्जिन अगर देखा जाए तो वो भी अच्छी है। अब मार्जिन और टर्न, टर्नओवर अगर देखा जाए दोनों ही चीज़ अच्छी होती है और साथ ही साथ यहाँ पे उसके साथ साथ कंपनी की एफिशिएंसी भी अच्छी होती है, तो आरओई थोड़ा सा यूजुअली हाई देखने के लिए मिलता है, ऑल्दो थोड़ा सा ये अनयूजुअली हाई है और पिछले कुछ समय से ऐसे ही रहा है। अब जब लगातार कंपनी ऐसे ही कुछ समय तक करते रहे तो ये भी हम लोग नहीं कह सकते कि कोई एग्रेसिव अकाउंटिंग चल रही है यहाँ पे जिसकी वजह से यहाँ पे ये अपना आरओई पंप करके दिखा रहे हो, क्योंकि अगर ऐसा 1 साल, 2 साल, 3 साल रहता है तो चौथे और पांचवें साल, छठे साल फिर यहाँ पे आपको आरओई कम होते नजर आने लगती है। लेकिन अगर यहाँ पे देखा जाए तो एवरेजली ऐसे मेंटेन रही आरओई यहाँ पे, तो बहुत ज़्यादा इस पे पॉइंट आउट नहीं कर सकते हैं, क्योंकि पिछले अगर देखा जाए 10 साल से 5 साल से एवरेज आरओई इनकी यही रही है 40-50% के आसपास, तो ठीक-ठाक एक हम लोग को यहाँ पे नंबर देखने के लिए मिलता है। एक समय पे इनकी स्टॉक की वैल्यूएशन थोड़ी सी ज़्यादा हो गई थी, मतलब 60-70 के आसपास की पी पहुंच गई थी, लेकिन क्योंकि यहाँ पे कंपनी का रेवेन्यू और सेल्स और आपका ये प्रॉफिट लगातार बढ़ता जा रहा है, उसके चलते यहाँ पे कंपनी की आ, देखोगे तो थोड़ा बहुत यहाँ पे पी अपने आप कम हो गई है, जबकि कंपनी बहुत ज़्यादा अपसाइड मोमेंटम नहीं दिखाई है। अब थोड़ा सा देखो, हमें लगता है कि मैनेजमेंट भी थोड़ी सी पेसिमिस्ट थी। रीज़न क्या है? रीज़न पॉइंट आउट करने का यहाँ पे ये है कि कंपनी की इन्वेंट्री यहाँ पे बीच में कम हुई थी और छोटे-मोटे अमाउंट से नहीं, अच्छे खासे अमाउंट से कम हुई थी। अगर एनुअल रिपोर्ट में यहाँ पे देखोगे फुट, फुट नोट्स में जाके, तो ये फुट नोट्स इसको कहते हैं, फाइनेंशियल स्टेटमेंट नोट्स होते हैं। यहाँ पे पर्टिकुलर जैसे बैलेंस शीट पे यहाँ पे इन्वेंट्री होती है, तो इन्वेंट्री में एक्चुअली में अंदर क्या चल रहा है वो आप लोग जाके यहाँ पे फुट नोट्स में जाके चेक कर सकते हो। तो अगर इन्वेंट्री का अगर देखा जाए तो 2022 से अगर 2023 के अंदर देखोगे, ये मतलब मार्च 2023 की बात हो रही है, अब तो ये पीछे चला गया, लेकिन फिर भी अगर यहाँ पे चेक करोगे तो आप लोग को देखने के लिए मिलेगा कि यहाँ पे रॉ मटेरियल्स जो थे, रॉ मटेरियल्स यहाँ पे कम हुए थे। रॉ मटेरियल्स अगर कम होते हैं तो इसका मतलब कहीं ना कहीं बिजनेस एक्सपेक्ट कर रहा है कि आने वाले समय में हम लोग की थोड़ी सी सेल्स कम होगी, तो उसकी वजह से थोड़ी सी इन्वेंट्री कम की जाती है। और टोटल आओगे तो यहाँ पे पाँच करोड़, पाँच सौ तीन करोड़ की देखने के लिए मिलेगी, जो कि 900 करोड़ से काफ़ी ज़्यादा कम थी। तो उसके चलते हमें लगता है कहीं ना कहीं मैनेजमेंट यहाँ पे थोड़ी बहुत पेसिमिस्ट थी और इसके चलते स्टॉक में थोड़ा बहुत ज़्यादा मोमेंटम देखने के लिए नहीं मिला था, क्योंकि अल्टीमेटली जब कंपनी के प्रमोटर्स और कंपनी के मैनेजमेंट बहुत ज़्यादा बुलिश नहीं होते हैं तो कंपनी के अंदर उतना मोमेंटम देखने के लिए नहीं मिलता है। बट प्लस पॉइंट पे अगर आप आके यहाँ पे देखोगे ये सारी चीज़ें कम हुई हैं, raw material, packing material, working progress, सारी चीज़ें कम हुई थी 2023 मार्च के अंदर। लेकिन अब यहाँ पे आके देखोगे तो इस मतलब जो क्वार्टर का रिजल्ट आया अगर उसके हिसाब से अगर देखा जाए तो यहाँ पे दोबारा से आपको इन्वेंट्री बढ़ते नजर आ जाएगी। अदर एसेट्स में अगर आप आके देखोगे तो इन्वेंट्री यहाँ पे पा-, 9 से 5 आई और 5 से फिर बढ़ते 7 के आसपास आते नजर आ रही है। तो कहीं ना कहीं पिकअप कर रही है इन्वेंट्री फिर से इनकी, तो उस हिसाब से अगर देखा जाए। और एक चीज़ और है कि थोड़ा सा बहुत सारे लोगों ने एक्सपेक्ट किया था कि थोड़ा बहुत स्लो डाउन आ सकता है, बड़े-बड़े इकोनॉमिस्ट ने भी किया था, इकोनॉमिस्ट ने, और लेकिन उसके बावजूद ये सब सारी देखने की चीज़ें हम लोग को मिली नहीं। अगर ये सारी चीज़ें देखा जाए उसके बावजूद अगर हटा के देखोगे तो सेल्स यहाँ पे कंपनी की इंटैक्ट रही। और उसके बाद अभी करंट सिनेरियो के अंदर भी अगर ट्रेलिंग 12 मंथ में भी देखोगे तो थोड़ी सी फ्लैटिश ज़रूर है, लेकिन फिर भी अच्छी खासी सेल्स इनकी अभी भी चल रही है। तो कहीं ना कहीं ऐसा लगता है कि थोड़ा बहुत यहाँ पे मोमेंटम हम लोग को फिर से देखने के लिए मिल सकता है यहाँ पे, अगर चीज़ें दोबारा लाइन पे आती हैं और कंपनी का प्रोस्पेक्टिव चेंज होता है। यहाँ पे प्रमोटर्स की बात की जाए तो 48% से 50% के आसपास की होल्डिंग बढ़ते नजर आ रही है। एफ आई एस की होल्डिंग देखी तो यहाँ पे मिनिमम ही रही है, 0.50 की, कंपनी वैसे भी छोटी है। पब्लिक की होल्डिंग देखोगे तो 51 से कम होकर 48 के आसपास आ गई। और यूरोपियन मार्केट के अंदर देखोगे तो सेकंड लार्जेस्ट प्लेयर है, ऐसा कोई छोटा प्लेयर भी नहीं है। अब यहाँ पे देखा जाए तो इन वाले लेवल्स के बाद से कोई खास मोमेंटम हम लोग को देखने के लिए अभी तक नहीं मिला है। अब यहाँ पे देखो फ्रेश बाइंग करनी है। और अच्छा, ये एक अच्छा एक्यूमुलेशन जोन होता है। यहाँ पे अगर आप लोग देखो ऐसे कंपनी गिर नहीं रही है और अपने साइडवेज मोमेंटम मेंटेन की हुई है, तो उसका मतलब कहीं ना कहीं कंपनी के अंदर स्ट्रेंथ है। अगर यहाँ पे कुछ नहीं होता, इकोनॉमी के अंदर फ्लैट भी रहती, तब भी अगर यहाँ पे कंपनी ऐसे साइडवेज मेंटेन कर रही है तो कहीं ना कहीं कंपनी के अंदर एक स्ट्रेंथ है और मार्केट उसके अंदर ये स्ट्रेंथ रिकॉग्नाइज कर रहा है। अब यहाँ पे फिलहाल अगर देखोगे, अगर आपको करंटली बाय करना है तो 1691 के ऊपर आप लोग बाइंग कर सकते हो। ऑल्दो किसी भी तरह के रिकमेंडेशन नहीं है यहाँ पे, बस मेरा ये एक पर्सनल ओपिनियन है कि इस लेवल के बाद अगर ब्रेक करने के बाद अगर ऐसी चीज़ें चलती है, ऐसी सेल्स बढ़ती है, तो कंपनी के अंदर एक अच्छा मोमेंटम हम लोग को देखने के लिए मिल सकता है यहाँ पे। इनफैक्ट जब से यहाँ पे स्प्लिट हुआ तब से मार्केट में कोई खास मोमेंटम देखने के लिए अपसाइड पे नहीं मिला है। तो ऑलमोस्ट हम लोग कह सकते हैं एक साल के ऊपर हो गया, यहाँ पे कोई खास मोमेंटम मिला नहीं है। एक साल के कंसोलिडेशन के बाद अगर breakout होता है तो डेफिनेटली एक अच्छा मूव देखने के लिए हम लोग मिल सकता है। थोड़ा सा लंबा टारगेट लेंगे यहाँ पे, 20-25% तक का टारगेट नहीं लेंगे सिर्फ। और अगर आपको थोड़ा सा यहाँ पे लंबे समय के लिए भी बाइंग करना चाहते हो तो कर सकते हो। कंपनी बेशक यहाँ पे अच्छी नजर आ रही है, हम लोग को फंडामेंटल्स यहाँ पे अच्छे हैं, क्लीन है और सेम वही जो पुराना फॉर्मेट था जिसपे अभी तक ग्रो करते आए हैं, आगे भी वही पेस्ट किया गया है। तो ये चीज़ हम लोग को देखने के लिए मिलेगी बिजनेस में। अभी के लिए फिलहाल चलते हैं, मिलेंगे अगले वीडियो में। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना और अपना कैपिटल सेफ रखना। Okay bye.